दोस्तो ऐसा क्यों होता है कि इस दुनिया में अमीर और अमीर हो जाता है और गरीब और गरीब क्या ये इसके लिए कोई extra effort करते रहते हैं? ऐसा नहीं है ये सव उनके subconscious mind का कमार है दोस्तो subconscious mind एक ऐसा रहसे है जो आज तक scientist अच्छे से decode नहीं कर पाए है पर ऐसी कुछ चीजें हमें पता है जिनका इस्तेमाल करके हम और स्वस्थ और बुद्धिमान और अमीर बन सकते हैं आप अपने सबकुंचस माइंड को जिस तरीके से ढ़लोगे वह उसी तरीके से ढ़ल जाएगा तो अगर एक अमीर इंसान सोच लेता है कि वह अमीर है और अमीर ही रहेगा तो उसका सबकुंचस माइंड ऐसे फंक्शस करने लग जाता है जिसकी वज़े से वह बन्या किसी अफट के और अमीर बनता जाता है अगर मैं आपको शाट में बताओं कि आपको एक्शल में और सक्सेस्फुल बनने के लिए क्या चाहिए तो वह है एक इंटलिजेंट और स्मार्ट माइंड सेट अगर आप एक intelligent और smart mindset बना लेते हैं तो आप बिना किसी effect के आगे बढ़ते जाएंगे